साथियों, किसी भी राष्ट की विकास यात्रा में, अनेक उतार चड़ाव आते रहते हैं, कई पड़ाव आते हैं। आज के कुछ दसक पहले जो देश आगे बढ़े, कई देश आगे बढ़े हैं, विक्सित हुए हैं। अगे भारत आगे बढ़ रहा है। विक्चनोतियां बहुत ही अलग है, बहुत ही व्यापक है, विविदताओं से भरी हुई है। अज इतने सारे ग्लोबल चल्लेंजीज हैं। अब देखे, सौ साल में आई सबसे बड़ी महामारी। सबसे बड़ा संकट है, दो देश महिनों से युद्ध में है, पुरी दुनिया की सप्लाई चेन अस्त व्यस्त है। उस थिती में, इस बेक्ग्राउंड को सोचिए, उस थिती में दे इंडिया मोमेंट की बात होना सामान्य नहीं है। ये एक नया इतिहास बन रहा है, जिसके हम सभी साक्षी हैं। आज पुरी दुनिया भारत को लेकर एक विश्वास से भरी हुई है। आज भारत दुनिया में सबसे तेज गती से बढ़ने वाली अर्थिववस्ता है। आज भारत दुनिया में नंबर बन स्मार्ट फोन डेटा कंजूमर है। आज भारत ग्लोबल फिंटेक एडोप्शन डेट में नंबर वन है। आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मेनुफेक्चरर है। आज भारत में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टम है। ऐसी कितनी ही बातों पर चर्चा होती रही है। लेकिन चलो पुरानी बातें कभी किसी को जरूत पड़ेगी तो खोद के निखालेगा। लेकिन मैं अभी अभी की बात करना चाहता हूं आज और वो भी दोहजार तेईस की दोहजार तेईस के पचरतर दिन हुए है। मैं उन 75 डेज की ही बात आज करना चाहता हूं। इन 75 दिनों में देश का एतियासिक ग्रिन बजेट आया। इन 75 दिनों में करनाटका के शिवोगमागा में एरपोर्ट का लोकारपन हुआ। इन पचातर दिनों में मुंबई में मेट्रो रेल का अगला फेश शुरू हुआ इन पचातर दिनों में देश में दुनिया का सबसे लंबा रिवर कुज चला बैंगलूरू मैसुरू एक्सप्रेस वे शुरू हुआ दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेसवे का एक सेक्शन शुरू किया गया मुंबई से विशागा पंटम से बंदे भारत ट्रेन चलनी शुरू हुई IIT धारवार के परमानेंट केंपस का लोकारपन हुआ भारत ने अंडमान और निकोबार द्वीप समू के 21 द्वीपों को परम वीर्चक्र विजयताओं के नाम किया साथियों इन 75 दिनों में ही भारत ने पैट्रोल में 20 परसेंट इथिनोल की ब्लैंडिंग करके E-20 फ्यूल लांच किया है इन 75 दिनों में ही तुमकुरों में एशिया की सबसे बड़ी आधुनिक हेलिकॉप्टर फैक्टरी का लोकारपन हुआ है एर इंडिया ने दुनिया का सबसे बड़ा एविशन ओडर दिया है इन 75 दिनों में ही भारत ने E-Sanjivani के माद्यम से 10 करोड टेली कंसल्टेशन का मुकाम हासिल किया है इन 75 दिनों में ही भारत ने 8 करोड नए Tapwater Connection देने का मुकाम हासिल किया है इन 75 दिनों में यूपी उत्राखन में रेल नेटवर्क के 100 परसंट इलेक्रिफिकेशन का काम पूरा हुआ है साथ्यों इन 75 दिनों में कुनो नेशनल पार्क में बाराचिताओं का नया बहच आया है भारती महिला टीम ने अंडर 19 क्रिकेट में T20 वर्लकप जीता आये इन 75 दिनों में देश को दो असकर जीतने के खुशी मिली है साथ वे इन 75 दिनों में हजारों विजेशी डिप्लोमेट्स और विबिन्न संस्ताओं के प्रतिलिती जी ट्वेंटी की बैटर को मैं हिस्सा लेने के लिए भारत आये इन 75 दिनों में जी ट्वेंटी की 28 आहम बैटर के हुई है यानि हर तीसरे दिन एक बैटर इसी दोरान एनरजी समीट हुई आज ही ग्लोबल मिलेट्स कॉन्फरंस हुई है हमने देखा बैंगलूर में हुए एर इंडिया में हिस्सा लेने के लिए 100 से जादा देश भारत आये इन 75 दिनों में ही सिंगपूर के साथ यूपी आई लिंकेज की शुरुआत हुई इन 75 दिनों में ही तुर्किये की मदद के लिए भारत में आप्रेशन दोस्ट चलाया अपसे कुछ गंटे पहले ही भारत बंगलादेश गैस पाइपलाइंग का लोकारपन हुआ ये 75 दिनों की ही इतनी लंबी लीश है कि समय कम पढ़ जाएगा और मैं 75 दिन की कुछ बाते इसलिए दिखा रहा हूं कि यही इंडिया मोमेंट का ही तो रिफ्लेक्शन है